2024 के लोकसभा चुनाव से पहले कल BJP केंद्र चुनाव कमेटी की पहली बैठक देश की राजधानी दिल्ली में होगी। बैठक में pm modi, amit shah, jp nadda समेत बड़े नेता शामिल होंगे। बताया जा रहा है कि बैठक में पार्टी की ओर से लोकसभा चुनाव के लिए 100 से 120 सीटों पर उम्मीदवार घोषित किए जा सकते हैं। सूत्रों की माने तो Madhya Pradesh के लिए सभी प्रत्याशियों का ऐलान किया जा सकता है। कहा जा रहा है कि उम्मीदवारों की लिस्ट तैयार कर ली गई है, बस केंद्रीय चुनाव समिति की अंतिम मोहर लगना बाकी है। यानी कल दिल्ली में लिस्ट को हरी झंडी मिल सकती है। उधर कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस से भी बैठकों का दौर जारी है। मार्च के पहले हफ्ते में कांग्रेस की लिस्ट आ सकती है। लोकसभा चुनाव को लेकर BJP और कांग्रेस दोनों ही एक दूसरे पर हमलावर हैं। कैसे दिखाते हैं आपको।
पार्टी पूरी एकजुटता के साथ चुनाव लड़ रही है। जैसे कि विधानसभा चुनाव लड़ा गया था, हमारा वोट परसेंट स्थिर अभी भी 40 परसेंट है। इसको बढ़ाने के लिए सभी नेताओं ने पूरे ब्लॉक, मंडल, सेक्टर, अभी हमारी जूम मीटिंग जैसे हुई थी, उसमें दिग्विजय सिंह जी, सुरेश पचौरी जी, तमाम हमारे जीतू पटवारी जी, उमंग सिंघार जी, सभी ने पूरी ताकत से अपनी बात रखी।
नहीं, देखिए, कांग्रेस का नेता जिस भी एरिया में जाएगा सबसे पहले वो अपने दूसरे नेताओं के लिए गड्ढे खोदेगा। यही कांग्रेस की नीति है। तो कांग्रेस के नेता आपस में लड़के उलझ के न कार्यकर्ताओं के हित को ध्यान में रखते हैं न जनता के। बाकी 29 के 29 लोकसभा सीटें Madhya Pradesh की जनता भाजपा की झोली में डालेगी, ये तय है।
कांग्रेस का दावा है कि वो 15 सीटों पर जीत दर्ज करेगी। उधर BJP ने सभी 29 सीटों पर जीत का दावा किया है। फिलहाल दावों पर सियासत जारी है, लेकिन फैसला आपको करना है, यानी कि जनता को करना है। अब जनता के मन में क्या है वो तो चुनाव के नतीजे ही बताएंगे। महाडिबेट आज की किन सवालों के इर्द गिर्द रहेगी वो सवाल आपको बड़ी स्क्रीन पर दिखाते हैं। पहला सवाल है, मिशन 24 के लिए BJP का क्या फॉर्मूला तैयार है, यह है पहला सवाल। दूसरा सवाल है, BJP उम्मीदवारों की लिस्ट तैयार, घोषणा होनी बाकी है, कब तक होगा ऐलान, इसका इंतजार हर किसी को है। तीसरा सवाल है कि BJP की राह पर कांग्रेस क्या बनेगी बात, क्योंकि जल्द ही कांग्रेस भी अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर सकती है, ये कहा जा रहा है, ठीक BJP की राह पर चलते हुए। हमारे साथ कौन-कौन से खास मेहमान हैं उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। Madhya Pradesh की महाडिबेट आज इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द रहेगी और कौन-कौन से सवाल जो मेहमान हैं इस पैनल में जुड़े हुए हैं उनका परिचय आपसे करवाते हैं। BJP नेता हैं अजय सिंह यादव जी, हमारे साथ मिथुन अहिरवार जी हैं, सरमन नगेले जी हैं और साथ ही सौरभ दुबे जी भी आपको टीवी स्क्रीन पर दिखाई देंगे। साथ ही विवेक साइलस भी जी भी हमारे साथ है। यहाँ पर पहला सवाल मैं यहाँ पर करना चाहूंगी अजय सिंह यादव जी, 120 तक के उम्मीदवारों के नाम का अनाउंसमेंट कल हो सकती है पार्टी की ओर से, जरा ये बताइए, जो खबर ये आ रही है कि बहुत से सिटिंग एमपीज की टिकट काट सकती है आपकी पार्टी।
देखिए अपर्णा जी, Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी द्वारा लोकसभा चुनाव के लिए अपनी तैयारी बहुत मजबूती से चल रही है। सभी लोकसभा क्षेत्रों में पार्टी के वरिष्ठ नेताओं द्वारा राय शुमारी की गई। राय शुमारी के बाद नामों को प्रदेश चुनाव समिति के सामने चर्चा की गई। उसके बाद केंद्रीय चुनाव समिति में अब इन नामों के ऊपर फाइनल मोहर लगेगी। भारतीय जनता पार्टी में उम्मीदवार कौन होगा ये बड़ा मुद्दा नहीं है। भारतीय जनता पार्टी इस समय प्रदेश में सभी मतदान केंद्रों पर 370 वोट वोट बढ़ाने के लिए, इक्यावन फीसदी से ज़्यादा मत लाने के लिए और सभी मतदान केंद्रों को जीतने के लिए चुनाव लड़ने जा रही है। प्रदेश की जनता का आशीर्वाद है, भाजपा के उम्मीदवार योग्य होंगे, जनता जानती है, समझती है। सभी उनतीस सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतने जा रही है। मोदी जी को प्रदेश की जनता पूरा समर्थन देने जा रही है। उम्मीदवारों का चयन भारतीय जनता पार्टी में एक व्यवस्था होती है, प्रत्येक व्यक्ति के लिए काम और प्रत्येक कार्य के लिए उपयुक्त व्यक्ति, यही भारतीय जनता पार्टी की परंपरा है। उसी के अनुसार आप उम्मीदवार चयन देखेंगे और उम्मीदवार चयन जल्द ही होगा। कांग्रेस पार्टी को तो उम्मीदवार ढूंढे नहीं मिल रहे हैं। आज तो मैंने देखा कमलनाथ जी स्वयं कह रहे हैं जनता से कि आप कहो तो मैं छोड़ के मैदान चला जाऊं। तो इस तरह की स्थिति में आप देखेंगे कि प्रदेश की जनता पूरी तरह भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
जी मिथुन जी, गिनवा दिया अजय सिंह यादव जी ने किस तरह पूरी जनता BJP के साथ है, लेकिन ये बताइए जो कांग्रेस की तरफ से ये कहा गया है जीतू पटवारी की ओर से खास तौर पर कि यंग ब्रिगेड को आगे किया जाएगा और वक्त पर अभी पहले ही अनाउंस कर सकती है कांग्रेस भी अपने उम्मीदवारों के नाम, ये पिछले चुनाव में जो नतीजा है उससे सीख है या फिर अपने उम्मीदवारों को लेकर आप इतना अश्योर्ड हैं कि इसलिए आप जल्द ही नाम अनाउंस कर सकते हैं? स्ट्रैटेजी क्या है? मिथुन जी आपकी आवाज नहीं आ, सुन पा रही हूं मैं। नहीं नहीं आपकी आवाज नहीं आ रही है, हम दुरुस्त करवाते हैं, मैं आऊंगी आपके पास। विवेक जी यही सवाल मेरा है क्योंकि आप अलायंस के साथी हैं, जो अब यहाँ पर तेजी दिखाई जा रही है उम्मीदवारों के नाम को लेकर, क्या लग रहा है इससे मजबूती मिलेगी रणनीति को?
जी, सबसे पहले आप सबको नमस्कार करते हुए बोलता हूँ। बिल्कुल, जैसे अभी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने बोला कि कांग्रेस को तो उम्मीदवार ही नहीं मिल रहा है। अरे, और आप ही की रिपोर्ट बता रही है कि कांग्रेस को 40 प्रतिशत वोट Madhya Pradesh में मिले। मैं तो समाजवादी पार्टी का प्रवक्ता हूँ, उत्तर प्रदेश की बात कर सकता हूँ, लेकिन ये बोलना गलत है कि जिस पार्टी ने 40 परसेंट वोट लिए हैं अभी विधानसभा चुनाव में, भले वो चुनाव हार गए वो बात अलग। भारतीय जनता पार्टी को शायद सैंतालीस परसेंट वोट मिले थे।
तो उसको उम्मीदवार नहीं मिल रहा है, ये तो गलत बात होगी। और भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता जी ने अभी एक बात और कही कि बहुत से टिकट हो सकता बदले भी जाए, उत्तर प्रदेश का भी यही हाल है। यहाँ तो एक से एक महाशय हैं, जैसे बृजभूषण शरण सिंह भी हैं, उन्होंने क्या क्या किया दिल्ली में सबने देखा, पहलवान बेटियों के साथ क्या हुआ, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने ना उस पर उफ की और ना चूं की। अब पता नहीं उनको टिकट दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं, लेकिन हम हमारी जानकारी है कि बृजभूषण शरण सिंह चुनाव लड़ेंगे। अजय मिश्रा टैनी, उनका भी यही हाल है, उनके सुपुत्र ने किसानों के ऊपर थार जीप चढ़ा के सात लोगों को कुचल के मौत के घाट उतार दिया था। तो ऐसे ऐसे महानुभाव भारतीय जनता पार्टी में उत्तर प्रदेश में बैठे हुए हैं। जहां तक समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन का बात है, तो उत्तर उत्तर प्रदेश में कांग्रेस कांग्रेस पार्टी के साथ समाजवादी पार्टी एक मजबूत गठबंधन है जो भारतीय जनता पार्टी को मुंहतोड़ जवाब देने वाली है। क्योंकि 2022 में भले हम हार गए थे, लेकिन समाजवादी पार्टी को सैंतीस परसेंट वोट उत्तर प्रदेश में मिला था, भारतीय जनता पार्टी को इकतालीस परसेंट वोट मिला था। 125 विधायक हमारे यहाँ जीत के आए थे। देखिए, आज आज मैं बस यही कहूंगा, जिस तरह से भ्रष्टाचार, महंगाई, बेरोजगारी का आलम बढ़ा हुआ है, आज जो हमारे छात्र हैं, 60 लाख छात्रों को जिस तरह से उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता के पार्टी के भ्रष्टाचार के बाद जो पेपर लीक हुआ, वो कितना जबरदस्त आक्रोश उत्तर प्रदेश के युवाओं में है, इसका अंदाजा अभी आप लोग नहीं लगा सकते और उसका परिणाम जरूर आपको चुनाव में देखना देखना पड़ेगा।
हम्म। जी।
हाँ, एक सीट जो हमको खजुराहो में मिली है, अभी उसका जो कैंडिडेट है खजुराहो से वो फाइनल नहीं है, लेकिन जो भी कैंडिडेट होगा जल्द से जल्द आपके सामने होगा।
ठीक है मिथुन जी, आ, आप सुन पा रहे हैं मुझे? हाँ, तो मेरा वही सवाल रहेगा।
जी नमस्कार, मेरी आवाज मिल रही है आपको?
जी जी बिल्कुल, नमस्कार।
देखिए, सीधी बात है, कांग्रेस पार्टी उन उम्मीदवारों को मैदान में उतारने जा रही है जिन्होंने लगातार जनता की आवाज को उठाया है, जनता की लड़ाई को लड़ा है, न केवल राज्य सरकार के खिलाफ बल्कि केंद्र सरकार की वादा खिलाफी को भी सामने रखा है। लेकिन बड़ी हास्यास्पद बात है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश नेतृत्व से जो आवाज आ रही है, भाजपा के जो साथी बैठे हैं उन्होंने कहा है कि मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी इक्यावन फीसदी वोट लाने वाली है। मतलब जो भारतीय जनता पार्टी 2019 में मध्य प्रदेश में अट्ठावन फीसदी वोट प्रतिशत लाई थी, उसको पता है कि उसका वोट प्रतिशत कम होने वाला है, अब वो इक्यावन फीसदी का टारगेट चल रहे हैं।
इक्यावन फ़ीसदी से प्रत्येक मतदान केंद्र पर ज़्यादा वोट, इक्यावन फ़ीसदी से ज़्यादा प्रत्येक मतदान केंद्र पर वोट।
तो यहां भारतीय जनता पार्टी ने अपनी हार तो पहले ही मान ली है, पहली बात। दूसरी बात ये, दूसरी बात ये कि जिस भारतीय जनता, अजय जी सुन लीजिए, आपकी गलती सामने आ गई है, बीच में मत बोलिए, मेरी बात पूरी होने दीजिए।
अरे मिथुन जी, आप उस चीज़ को समझ ही नहीं पाएँगे कभी।
आप ही ने कहा इक्यावन प्रतिशत का आपका टारगेट है, अट्ठावन प्रतिशत पिछले बार मिला था, अपने टारगेट को आपने कम कर लिया।
370 मत बढ़ाना और प्रत्येक मतदान केंद्र पर इक्यावन फ़ीसदी से ज़्यादा मत लाना।
आप भाजपा की अधिकृत आवाज है साहब, आप उस टारगेट को कम कर रहे हैं, कितना ही
क्या आपने तो हथियार ही डाल दिए, ऐसा लग
अच्छा,
डिफेंड
रहा है आपने
एक मिनट अजय
कर लीजिए, आपकी
हथियार डाल दिए, पहले ही
जी,
गलती तो सामने आ गई।
मान ली कि
अजय जी और
पहली बात।
भाजपा को अट्ठावन
दूसरी बात,
मिथुन जी दोनों ही साथ साथ
परसेंट से ज़्यादा वोट
अपर्णा जी
बोलेंगे ना, कुछ समझ
आना ही है।
इनको चुप कराइए, इनके बीच में बोलूंगा तो ये बोल नहीं पाएंगे।
नहीं आएगा, मुझे समझ नहीं आया कुछ।
पहले इनको
आपने तो
आपकी बात पर मिथुन जी
तथ्य
पहले ही हथियार डाल दिए,
पॉइंट रख
मालूम नहीं होते, कुछ भी
पहले ही
रहे हैं, उनका जवाब सुन
आकर के बोलते हैं।
मान रहे हैं कि भाजपा के तो अट्ठावन फ़ीसदी से
लेते हैं अजय जी, फिर मैं आपके पास वापस आ
अरे
ज़्यादा वोट
जाऊंगी।
भैया अट्ठावन से
आना ही है।
दो मिनट धैर्य दिखाइए
इक्यावन फीसदी पे आ गए ना, अट्ठावन से इक्यावन फीसदी पे आ गए, क्या बात है।
जी। हाँ मिथुन जी,
अरे प्रत्येक मतदान केंद्र पे इक्यावन फ़ीसदी से ज़्यादा वोट लाना मिथुन जी, प्रत्येक मतदान केंद्र पर।
भारतीय जनता पार्टी को अट्ठावन फीसदी वोट को इक्यावन फीसदी करने का करने की मशाल अजय यादव जी ने उठा लिया, मुझे उम्मीद है ये कम करवा देंगे। हम तो जनता के सामने लेकर के जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की कथित डबल इंजन सरकार की उस वादा खिलाफी को, जिसके तहत नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो के अनुसार Madhya Pradesh आदिवासी अत्याचार में नंबर एक है, कुपोषण में नंबर एक है, दलित अत्याचार में सर्वश्रेष्ठ, महिला अत्याचार में सबसे ऊपर। उस भारतीय जनता पार्टी की जिसने गारंटी दी थी, गारंटी की जगह रोवंटी पे आ गई है। दो करोड़ रोजगार के हिसाब से, प्रतिवर्ष के हिसाब से बीस करोड़ रोजगार कहीं नहीं गए। भारतीय जनता पार्टी ने वादा किया था, Madhya Pradesh में वादा किया था कि सत्ताईस सौ रुपए हम लोग धान का, सत्ताईस सौ रुपए हम लोग गेहूं का मूल्य देंगे, इकतीस सौ रुपए धान का देंगे, साढ़े चार सौ रुपए का सिलेंडर देंगे, तीन हजार रुपए लाडली बहनाओं को देंगे।
मिथुन जी मोटा मोटी तो तमाम यही मुद्दे थे ना विधानसभा चुनाव के दौरान आपके पास भी, उस वक्त भी आप इन्हीं मुद्दों को उठा रहे थे, लेकिन नतीजा सुना देखा आप हम सभी नहीं।
तो कहां गए आपके वादे? जाहिर सी बात है आपको अपना टारगेट कम करना पड़ रहा है। मैं मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं अपर्णा जी। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा जी को कहना पड़ रहा है कि हार की जीत की खुमारी से निकल आओ और अपने ग्राउंड पर काम करो। ये इसलिए बोल रहे हैं कि अभी तो इनको 163 मिली है मैडम, एक सौ तिरसठ, 2003 में इन्हें एक सौ तिहत्तर मिली थी, अगले साल हमने केंद्र में सरकार बना ली थी। तो Madhya Pradesh की जनता के अंदर वो विजडम है कि वो डिफर कर सकते हैं कि कौन से चुनाव में प्रदेश के मुद्दे हावी होते हैं, कौन से चुनाव में केंद्र के मुद्दे हावी होते हैं।
ठीक है, आशावादी हैं आप, ठीक है।
पहले भी हुआ, इस बार भी जनता करके दिखाई गई, बुरी तरह भारतीय जनता पार्टी को हराई गई और अपना टारगेट तो इन्होंने पहले ही अट्ठावन से
अजय सिंह जी जवाब दीजिए जल्दी से, उसके बाद मैं आगे बढ़ती हूं।
देखिए मिथुन मिथुन जी के पास आंकड़े नहीं है।
इक्यावन कर लिया है।
2003 में जब भारतीय जनता पार्टी की पौने दो सौ सीटें आई थी तो Madhya Pradesh में 25 लोकसभा सीटें जीती थी भारतीय जनता पार्टी Madhya Pradesh में। इसलिए इस तरह के उल जलूल आंकड़े प्रस्तुत मत करिए।
हमारी सरकार आ गई थी, आपके पास आंकड़ा नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी के सामने आप हथियार डाल, अरे Madhya Pradesh में 25 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीती थी और पौने दो सौ सीटें भी Madhya Pradesh में जीते थे।
2003 में एक सौ तिहत्तर, 2004 में हमारी केंद्र में सरकार, हमने जीत के दिखाया था। आंकड़े तक अपने आंकड़े दुरुस्त कर लीजिए।
आपको मुझे लगता है उस समय की जानकारी नहीं है,
2004 में हमारी सरकार आई थी,
ठीक
आपके पास आंकड़े
अटल बिहारी वाजपेयी
है, ठीक है, ठीक है।
नहीं है।
को हरा दिया था जनता ने।
Madhya Pradesh में 25 लोकसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी जीती थी।
मेरे पास आंकड़ा बताइए, 2004 में हमारी सरकार बनी थी कि नहीं?
Madhya Pradesh में 25 लोकसभा सीटें भारतीय
2003 को तो 20 साल से
2004 में हमारी सरकार
जनता पार्टी
ज्यादा का वक्त हो
बनी थी कि नहीं?
जीती थी।
गया है, थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं।
2003 में आपको एक सौ
तो इसलिए
ठीक है,
तिहत्तर सीटें,
पौने दो सौ सीटों के बाद लोकसभा में
सरमन नगेले जी,
2004 में हमारी सरकार बनी थी
जीत का क्रम आगे
सरमन
कि नहीं?
बढ़ा था, वही
नगेले जी, जरा आप
यह आपको
क्रम अभी
ये बताइए कि उम्मीदवारों के नाम वक्त रहते अनाउंस करना क्या एज मिलेगा इससे?
जानकारी है क्या नहीं, बताइए।
और यही कांग्रेस भी सोच रही है कि टाइम पर अनाउंस कर देंगे तो तैयारी का मौका मिल जाएगा उम्मीदवारों को।
देखिए अपर्णा जी, चूंकि लोकसभा का क्षेत्र बहुत बड़ा होता है और 20-20 30-30 लाख मतदाता रहते हैं, जैसे भोपाल के संदर्भ में देखें तो करीब बहुत सारे मतदाता रहते हैं। तो इस परिस्थिति में दोनों क्या सभी राजनीतिक दल ये मंशा रखते हैं, कोशिश करते हैं कि हम पहले से अनाउंस कर दें जिससे कि जो उम्मीदवार है उनका वो आम मतदाता के घर तक पहुंच जाए, उनसे संपर्क कर ले, अपना कैंपेनिंग कर ले और अपने चुनाव की जीत सुनिश्चित करने के लिए जो उसको रणनीति अपनाना है वो अपना ले, पार्टी भी अपना ले, कैंडिडेट भी अपना ले और कैंडिडेट के पास में प्रचार सामग्री समय पर पहुँच जाए और बी फार्म समय पर पहुँच जाए, उनके पास में जो बा, बाकी भी सुविधाएँ जो पार्टी के द्वारा दी जाती है वो समय पर पहुंच जाए। और बहुत सारे कामकाज भी ऐसे रहते हैं जो election कमीशन ऑफ इंडिया के माध्यम से उनको कराना होते हैं, बहुत सारी परमिशंस लगती हैं, बहुत सारी चीज़ें उनको तैयार करना पड़ती है। तो ये एक दोनों क्या सभी राजनीतिक दलों का इस तरह का उपक्रम रहता है। अब देखिए, जो जहाँ तक जो बात आ रही है टिकट कटने की और जो नए लोगों को देने की, तो मेरी सूचना है कि मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी लगभग 16 लोगों के टिकट काटने का मन बना चुकी है। और कल जो संसदीय बोर्ड की बैठक होगी, पार्लियामेंट्री बोर्ड की जो मीटिंग होगी कल दिल्ली में, उसमें हो सकता है कि इस पर चर्चा हो जाए और मध्य प्रदेश के कुछ लोगों की टिकट कट जाए।
हम्म
और देखिए, अब यहाँ मेरे दो तीन बातों में अपनी बात को मैं समेटूंगा। देखिए, पहला तो ये है कि माननीय नरेंद्र मोदी जी ने 22 जनवरी 2024 में जब रामलला का प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम कराया, उसके बाद से उन्होंने देश में एक नैरेटिव गढ़ दिया। और माननीय मोदी जी नैरेटिव गढ़ने के बाद एक एक कास्ट को साधने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, ओबीसी को उन्होंने साधने की कोशिश की, कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न दे दिया, उन्होंने नीतीश कुमार जी को साथ रख लिया और एक एक सीट पर उनकी पैनी नजर है, वो जीतते हैं चुनाव। उनका ये एक लक्ष्य है कि हम यदि दो लाख वोट से जीत रहे हैं तो तीन लाख से जीतें। हम अभी दो सौ, तीन सौ सत्तर का लक्ष्य रखें तो हम कम से कम चार सौ सीट जीतें।
ये कह रहे हैं, इसलिए पूरी
हमारा वोट परसेंटेज जो
बिल्कुल।
देखिए 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सैंतीस दशमलव तिरतालीस फीसदी वोट मिला था लोकसभा चुनाव में और कांग्रेस को उन्नीस दशमलव इक्यावन। मध्य प्रदेश के संदर्भ में बात करें तो भारतीय जनता पार्टी को अट्ठावन फीसदी मिला था, कांग्रेस को चौंतीस दशमलव पचास फीसदी मतदान मिला था। तो जो परसेंटेज जो मिला है, जो बड़ा है, वो कोशिश भारतीय जनता पार्टी की है कि इसको हम 10 परसेंट मध्य प्रदेश में बढ़ा लें।
अट्ठावन से सत्तर परसेंट ले जाने की यहाँ पर
इक्यावन का
और
कोशिश की बात कह चुकी है BJP.
टारगेट कर रही है।
सौरभ दुबे जी, आ, क्योंकि जाहिर सी बात है कि एक सीट पर अगर लंबे समय तक कोई एक ही व्यक्ति सांसद रहे आ, तो वहां पर जनता भी उसको देख देख के ऊब जाती है और एक एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर तो रहता ही है। लेकिन क्या उसकी काट ये कि उस सीट पर एक नए उम्मीदवार को उतार दिया जाए, जो BJP का एक नए फॉर्मूले की बात कही जा रही है, पहले भी BJP से इंप्लीमेंट करती रही है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो है उसकी नीतियाँ जो है वो महत्वपूर्ण होती हैं, व्यक्ति महत्वपूर्ण नहीं है। व्यक्ति कैंडिडेट अगर जीतेगा तो उसके बाद दूसरा कैंडिडेट भी जीतेगा, लेकिन वहाँ पर वो जो एक उनकी जो रणनीति है उसको फॉलो किया जाता है, उसका पालन किया जाता है। अगर काम मोदी जी का जो काम है और जो उत्तर प्रदेश के अंदर योगी जी का काम है, Madhya Pradesh के अंदर जो है मोहन यादव जी का काम है, वो जनता तक पहुंचाना है, वो लोगों तक पहुंचाना है। तो व्यक्ति विशेष पर पार्टी अगर जो है वो चेहरा चाहे वो रहे चाहे चेहरा नया लाए। जिस प्रकार से अभी आपने Madhya Pradesh का चुनाव देखा था, उस समय बात चल रही थी कि कोई सीएम का चेहरा नहीं है, कैंडिडेट नहीं है, बावजूद उसके बम्पर वोटों से भारतीय जनता पार्टी जीत करके आई थी। और देखिए विपक्ष के साथ समस्या क्या है ना कि गठबंधन की गठरी में जितने छेद हैं उससे ज्यादा उनके महत्वाकांक्षी मतभेद हैं। जिस प्रकार से अभी हमारे कांग्रेस के मित्र हैं, ये देखिए ये नई टीम है, मैं इनका सम्मान करता हूं, युवा टीम है जीतू पटवारी जी के अंतर्गत, इनको चुनाव लड़ रहे हैं पूरी एनर्जी के साथ, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन जिस प्रकार से कमलनाथ जी जो है, जिनको जो इनके वरिष्ठ जो है पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, वो अगर तेईस विधायकों के साथ कहीं जाने की तैयारी कर रहे हैं, वो एक विषय बना हुआ है। महाराष्ट्र के अंदर अशोक चौहान जी जो टूट करके चले गए, बड़े नेता थे कांग्रेस के, वो एक विषय बना हुआ है। पूरी की पूरी पार्टी, आज पूरी सरकार जो है वो खलबलाहट मची हुई है आपका हिमाचल के अंदर, जहाँ पर इनकी इन्हीं का मुख्यमंत्री है, इन्हीं की सरकार है, इन्हीं की पुलिस है, इन्हीं का विधायक है। वहाँ पर भी अगर क्रॉस वोटिंग की जा रही है तो कांग्रेस के लिए चिंता करने का विषय है कि जो चुनाव में बिना मुद्दों के अगर जाएँगे तो जनता के सामने क्या बात रखेंगे। जिस प्रकार से समाजवादी पार्टी के नेता प्रवक्ता भी कह रहे थे कि हम जब आप उनसे पूछेंगे कि आपकी क्या तैयारी है तो वो कहते हैं जी भारतीय जनता पार्टी जो है उनको टिकट दे रही है कि नहीं दे रही है, इनको टिकट। अरे भैया, आपकी कल ही एक सीट जो है वो राज्यसभा की आपसे टूट करके चली गई। वो भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो है आप ही के लोगों ने समाजवादी पार्टी के विधायक कर
नहीं, लेकिन तो उसके लिए तो अखिलेश यादव ने कहा ना कि पहले ही हो गया है फिल्टर, यहाँ पहले ही मालूम पड़ गया कि कौन दलितों और पिछड़ों के साथ है और कौन अंतरात्मा के साथ है। विवेक जी आपकी बात पर कुछ जवाब देना चाह रहे हैं, विवेक जी का जवाब ले लेते हैं, फिर मैं आगे बढ़ती हूँ। जी विवेक जी।
देखिए, तीसरी सीट समाजवादी पार्टी की कभी नहीं थी, ना भारतीय जनता पार्टी की थी। मैं बता दूँ, स्पष्ट कर दूँ, हमको तीन विधायक और चाहिए थे और भारतीय जनता पार्टी को आठ विधायक और चाहिए थे। जिस तरह से यहाँ पर पैसे का, काले धन का खुला खेल हुआ है उत्तर प्रदेश में, वो पूरे देश ने देखा है कैसे आप सीट जीते। अगर हम उस पर ये कहें कि नहीं, वो विधायकों की अंतरात्मा जाग गई, तो उतने ही विधायकों की अंतरात्मा क्यों जागी जितने विधायकों की आपको जरूरत थी?
अरे भाई, उन्होंने आपकी नीतियों से सहमत नहीं थे। वो वो कह रहे हैं राम मंदिर के निमंत्रण को अस्वीकार किया, इसलिए हम पार्टी के विचारधारा से सहमत नहीं।
ये बात सुन लीजिए।
नहीं, ये तो एक लाइन भी हो गई ना, जो भी जा रहा है तो वो यही बोल रहा है।
अगर भी
ठीक है
हाँ,
और आप किसी
सौरभ जी,
वो तो एक
पर भी आरोप लगा रहे हैं अपने विधायकों पर।
उनकी बात सुन लेते हैं विवेक जी की। विवेक जी अपनी बात कंप्लीट कर लीजिए।
मनोज पांडे, मनोज पांडे जो आपके विधायक थे,
देखिए, देखिए,
हाँ, मैं मैं आ
मनोज
देखिए, देखिए,
रही हूँ उसी बात पर ही कि जो बेहद करीबी थे अखिलेश यादव के साथ, घंटों घंटों बैठ के क्या करते थे, अगर वही निकल लिए तो फिर बाकियों का क्या?
विधायक,
विवेक जी।
जी बिल्कुल, देखिए जो लोग गए वो अब समाजवादी पार्टी से बहुत सालों से जुड़े हुए थे, उनकी कहीं ना कहीं कोई मजबूरी रही होगी, कोई बहुत बड़ा पैकेज मिला होगा उनको, ऐसे तो कोई जाएगा नहीं। वो पैकेज देने में और काला धन काला धन का प्रयोग करने में, ईडी सीबीआई का प्रयोग करने में भारतीय जनता पार्टी जो है पूरे हिंदुस्तान में।
ये तरह का आरोप आपके विधायकों पर, जब तक वो आपके साथ तब तक वो सही थे। ऐसे ही उन्होंने अगर आपकी विचारधारा में मतभेद आया और वो
अरे अरे
नहीं नहीं, आप
दूसरी पार्टी ज्वाइन
आप सुन तो लीजिए,
दोनों साथ, सौरभ जी बोलने दीजिए उन्हें, आपने अपनी बात
नहीं,
ऐसे सौरभ जी ऐसे डिबेट हम मैं नहीं कर पाऊंगा।
रख ली ना, उन्हें बोलने दीजिए।
नहीं, डिबेट वाली बात नहीं है, आप अपने ही का विधायकों पर आरोप।
पहले मेरी सुन लीजिए, उसके बाद आप बोलिए। आप जब बोल रहे थे मेरे ख्याल से किसी ने बीच में कुछ नहीं बोला।
अच्छा सौरभ दुबे जी, एनडीए में सीट बंटवारा हो गया है क्या?
बोलिए बोलिए बोलिए।
वही तो मैं
हाँ जी, हो गया, एनडीए बंटवारा हो गया, आपको पता नहीं है? एनडीए की लिस्ट आने वाली है, अभी अगले हफ्ते लिस्ट आ जाएगी।
अपर्णा जी,
जब तक आप
नहीं नहीं नहीं,
अपर्णा जी
आने वाली है, आने वाली है, हो गया आपको
एक हफ्ते बाद जो है आप गठबंधन पे चर्चा करेंगे तब तक तो इनकी सारी
एक मिनट, एक मिनट
जानकारी है आपको? कितनी सीटें दी हैं एनडीए ने अपने अपने अपने
लिस्ट घोषित कर दी जाएगी।
सौरभ जी, एक मिनट, आप थोड़ा शांत हो जाइए।
विरोधी दलों को? भाजपा कितनी सीटों पर लड़ रही है बता दीजिए।
मिथुन जी आपके सवाल पर जवाब ले लेंगे, लेकिन पहले विवेक जी को बात कंप्लीट करने देते हैं। विवेक जी,
जी बिल्कुल, मेरा भी सवाल वही था कि क्या एनडीए में सीट बंटवारा खासतौर से उत्तर प्रदेश में हो गया? इनके एक सहयोगी दल है एसबीएसपी, ओम प्रकाश राजभर नाम सुना होगा। 2022 में योगी जी और मोदी जी को उन्होंने भर भर के गालियां दी थी, उनके साथ गठबंधन करने की क्या जरूरत पड़ गई?
क्योंकि सौरभ दुबे जी बोल रहे हैं हो गया तो बता दीजिए भाजपा कितनी सीटों पर लड़ रही है।
अरे आप दोनों अगर सौरभ जी सवाल पूछेंगे तो अजय जी तो आराम करते रह जाएंगे यहाँ पर।
संजय निषाद एक संजय निषाद एक यहाँ के यहाँ नेता है।
अजय सिंह यादव जी भी तो हैं, वो उनको भी थोड़ा काम दे देते हैं।
नहीं।
अजय सिंह यादव जी जरा ये बता दीजिए, तैयारियां आपकी अपनी एक तरफ, उपलब्धियां आपकी एक तरफ, उपलब्धियां एक तरफ, तैयारियां एक तरफ, और दूसरी तरफ जो ओपन डोर्स की पॉलिसी है वो एक तरफ।
उनकी तरफ से सौरभ दुबे जी है ना मैडम।
देखिए अपर्णा जी, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति है, जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है, कांग्रेस पार्टी अप्रासंगिक हो गई है। कांग्रेस के नेताओं के चिल्लाने से तथ्य नहीं बदलते हैं। मध्य प्रदेश कांग्रेस के पांच बड़े नेता दिग्विजय सिंह, कमलनाथ, जीतू पटवारी, उमंग सिंघार, अरुण यादव, अजय सिंह, मुझे बता दें मिथुन जी कि इनमें से कौन लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए तैयार है? एक भी नेता नहीं। दिग्विजय सिंह कहते हैं मेरे राज्यसभा का कार्यकाल बचा है दो साल, और पिछली बार भी पिछली भाजपा का प्रत्येक नेता चुनाव लड़ने के लिए तैयार है, प्रत्येक नेता तैयार है, जिसे पार्टी जिम्मेदारी दे देगी सब लड़ने के लिए तैयार है।
नरोत्तम मिश्रा, शिवराज चौहान, ज्योतिरादित्य सिंधिया, केपी यादव, गोपाल भार्गव, इनमें से कौन लोकसभा चुनाव लड़ने को तैयार है बताइए। आपको यकीन है ना अपनी पार्टी पे? बताइए एक नेता जो आपकी पार्टी से चुनाव लड़ने को तैयार हो।
दिग्विजय सिंह सार्वजनिक तौर पे कहते हैं मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, दिग्विजय सिंह कह रहे हैं चुनाव हार जाऊंगा मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, अरुण यादव सार्वजनिक तौर पे कह रहे हैं मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, अजय सिंह सार्वजनिक तौर पे कह रहे हैं चुनाव नहीं लड़ूंगा।
शिवराज चौहान लड़ने को तैयार हैं क्या? नरोत्तम मिश्रा लड़ने को तैयार हैं क्या? मोहन यादव जी अपनी विधानसभा से त्याग पत्र देकर सांसद का पद प्राप्त करने को तैयार है क्या? केपी यादव आपके सांसद है, ज्योतिरादित्य सिंधिया के खिलाफ लेटर लिखते हैं, वो तैयार है क्या?
आप तैयार हैं उनमें से किसी की तरफ से?
हमसे प्रश्न पूछने से पहले आप तो बताइए कि अगर आपको यकीन है, बताइए भोपाल से प्रज्ञा सिंह का टिकट फाइनल है क्या?
यही यही कांग्रेस पार्टी की बेचारगी है, यही कांग्रेस पार्टी की बौखलाहट है। आप जमीन पे कहीं नहीं है, केवल झूठ बोलना बोलने से और चिल्लाने से काम नहीं चलता है।
तो हम पर प्रश्न पूछने से पहले स्वयं बता दीजिए कि आपके नेता तैयार क्यों नहीं है, इस बात का जवाब दे दीजिए।
जनता के बीच में आप जनादेश खो चुके हैं।
दूसरा अपर्णा जी, यदि आप समय दें तो मैं पूछना चाह रहा हूं, ये जो सौरभ दुबे जी हैं, इनको राजनीतिक
दिग्विजय सिंह जैसे नेता सार्वजनिक तौर पे कहते हैं कि मुझे चुनाव नहीं लड़ना है, मुझे राज्यसभा में रहना है। अरुण यादव सार्वजनिक तौर पे मना करते हैं। जीतू पटवारी जो कि स्वयं विधानसभा चुनाव हार गए फिर भी तैयार नहीं है।
शिवराज लड़ेंगे क्या? शिवराज जी लड़ेंगे क्या बताइए? शिवराज जी लड़ेंगे क्या?
शिवराज जी लड़ेंगे क्या?
भारतीय जनता पार्टी में किसी नेता ने इनकार नहीं किया है। जिसको पार्टी ज़िम्मेदारी देगी वो चुनाव लड़ेगा। लेकिन कांग्रेस के नेता सार्वजनिक मना कर रहे हैं।
शिवराज जी कहां से लड़ रहे हैं बता दीजिए फिर, अगर उन्होंने इनकार नहीं किया तो।
क्या दिग्विजय सिंह ने मना नहीं किया?
केपी यादव कहां से लड़ेंगे बता दीजिए,
दिग्विजय सिंह ने मना किया कि नहीं किया?
नहीं, एक मिनट, एक
ज्योतिरादित्य सिंधिया कहां
दिग्विजय सिंह ने चुनाव लड़ने से
मिनट, ठीक है, दोनों ही
से लड़ेंगे बता दीजिए,
मना किया कि नहीं?
साथ साथ बोलेंगे ना।
अरुण यादव ने मना
नरोत्तम मिश्रा कहां से
मिथुन
किया कि नहीं?
लड़ेंगे बता दीजिए।
जी, आपके पास क्या बड़ा ही पुख्ता इनपुट है क्या कि शिवराज सिंह चौहान मना कर रहे हैं लड़ने के लिए?
तो ये आपकी बौखलाहट है, ये दिवालियापन है आपका।
जी मुझसे प्रश्न है
जी जी नहीं, आपके पास ज्यादा खबरें हैं क्या कि कौन लड़ना नहीं चाह रहा है BJP से?
जी, एक बार रिपीट कर दीजिए शॉर्ट में। देखिए खबरें तो सबसे ज्यादा आपके पास होती हैं, आप ही बता दीजिए कौन लड़ना चाह रहा है।
मैं इसीलिए इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि हम लगातार वो नाम भी चला रहे हैं।
हमारा तो ये कहना है कि भारतीय जनता पार्टी यदि इतनी कॉन्फिडेंट है तो बताए ना कि कौन सा नेता लड़ना चाहता है।
News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh लगातार वो नाम भी चला रहा है जिनको लेकर कहा जा रहा है कि उनका टिकट कट सकता है,
ये कांग्रेस पार्टी का दिवालियापन है, जनता के बीच में कुछ नहीं बचा है।
तो
इसीलिए मैंने पूछा आपसे।
News18 जिन नामों को मैं, मुझे बता दीजिए अभी भोपाल से कौन लड़ रहा है, मैं देख नहीं पाया मैडम, बताइए कौन लड़ रहा है भोपाल से।
नहीं नहीं, भोपाल से कौन लड़ा तो पार्टी अनाउंस करेगी ना, लेकिन हम ये नाम चला रहे हैं कि किसके टिकट कट सकते हैं,
अपर्णा जी, मैं आपके माध्यम से फिर से पूछ रहा हूं, मिथुन जी को मैंने उनके
आप कह रही हैं ना, आप नाम चला रही हैं। देखिए आप मीडिया
कट
छह नेताओं के
के लोग हैं, आप कुछ भी खबर
सकते हैं।
नाम बोले, क्या वो पुष्टि करेंगे इस बात से कि वो चुनाव लड़ने के लिए तैयार है?
चला सकते हैं, वो विषय नहीं है। विषय यह है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर आज बड़े बड़े नेता चुनाव नहीं लड़ना चाहते, यही कारण, क्योंकि जनता का आक्रोश इन्हें सहना है।
मैं मिथुन जी से फिर पूछ रहा हूं, आपके वरिष्ठ नेता चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं? आप मुझे बताइए, चैनल पर जनता जानना चाहती है कि आपके नेता कार्यकर्ताओं से कहते हैं चुनाव लड़ो, हारो और हारने के लिए भाग रहे हैं।
इन्होंने 2700 का वादा किया था गेहूं का, इन्होंने नहीं दिया, जनता जवाब मांगेगी। इन्होंने वादा किया था 3100 का धान का, जनता जवाब मांगेगी।
मुझे बताइए, दिग्विजय सिंह, अरुण यादव, अजय सिंह चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं?
इन्होंने वादा किया था 3000 लाडली बहना का, जनता जवाब मांगेगी। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की आज हिम्मत नहीं है कि जाकर के फील्ड में जनता से वोट मांग सके।
आप मुझे जवाब तो दीजिए, जनता तो करेगी फैसला। आप पहले अपने नेताओं का जवाब तो दीजिए।
यह
अच्छा
अपर्णा जी, मैं
सच्चाई।
ठीक है,
अजय यादव बता दें ये लड़ेंगे क्या
फिर से पूछ रहा हूं, मिथुन जी
मिथुन जी कह रहे हैं कि
चुनाव, बताइए।
इस तरह की बातचीत नहीं करेंगे।
BJP नेताओं में,
हमारे यहां टिकट मांगने को
बताइए आपके नेता चुनाव
उम्मीदवारों में प्रचार
लेकर के आपने इस्तीफा दे
लड़ने के लिए क्यों
करने की
दिया था ना, आपकी
तैयार नहीं है?
हिम्मत नहीं है, जनता को फेस नहीं कर पा रहे।
हिम्मत है भारतीय जनता
ठीक
आज
पार्टी में जाकर के
है
कमलनाथ माफी मांग रहे हैं कि अगर आप कहो तो मैं चला जाऊं छोड़ के।
टिकट मांग रहे हैं।
बताइए किस तरह का दिवालियापन है। दिग्विजय सिंह कह रहे हैं मुझे चुनाव मत लड़ाना, मुझे राज्यसभा में रहने दो, मैं अब हारना नहीं चाहता हूं।
शिवराज चौहान ने कहना पड़ा है कि उनके पोस्टर तो ऐसे गायब हुए हैं, गधे के सर से जैसे सींग गायब हो जाते हैं, गधे के सर से सींग गायब हो जाते हैं, ऐसे शिवराज चौहान के पोस्टर गायब हो गए।
आप बताइए ना, आपके नेता तैयार क्यों नहीं है चुनाव लड़ने के लिए? चुनाव लड़ने के लिए क्यों तैयार नहीं है? मैं तो इतनी सी बात पूछ रहा हूं। भाजपा का प्रत्येक नेता तैयार है, भाजपा का प्रत्येक
ये आपकी सरकार है।
ठीक है ठीक
नेता तैयार है,
गोपाल भार्गव
है ठीक है
जिसको नेतृत्व कहेगा
कह रहे हैं कि 9
ठीक है,
वो चुनाव
बार का जो विधायक
आगे बढ़ रही हूं मैं।
लड़ेगा।
सरमन सिंह,
है वो मुख्यमंत्री के
लेकिन आपके नेता तैयार नहीं।
सरमन नगेजन जी,
बराबर होता है, ये आपकी
आप कह दीजिए कि
सरमन सर
सरकार है।
दिग्विजय सिंह तैयार है।
ठीक है, शांत हो जाइए।
मैं तो आपसे कहता हूं, आप
वीडी शर्मा टिकट
सरमन सर,
कह दीजिए दिग्विजय सिंह
लेने से पीछे हट रहे हैं, ये आपकी
जब,
तैयार है चुनाव लड़ने के लिए।
सरकार है।
कह दीजिए आप दिग्विजय सिंह की
एक नेता मध्य
अरे शांत हो जाइए
तरफ से,
प्रदेश में, एक
महाराज,
आप उनकी तरफ से
नेता आपकी पार्टी
यादव जी,
बयान दीजिए, आप प्रवक्ता हैं तो।
का जो लोकसभा चुनाव लड़ने को तैयार हो, नाम बताइए,
मिथुन जी, दोनों शांत हो जाइए।
नाम बताइए एक नेता जो लोकसभा चुनाव लड़ने को तैयार हो,
ठीक है ठीक है, सबके नाम बता देंगे अभी अजय जी, आपको रुक जाइए।
अरे सभी नेता तैयार है, सभी नेता तैयार है, सभी नेता तैयार है, प्रत्येक नेता तैयार है जिसको पार्टी नेतृत्व आदेश देगा।
तो सभी को टिकट दे दीजिए। फिर भोपाल से कौन तैयार है नाम बताइए, भोपाल से कौन तैयार है नाम बताइए, भोपाल से कौन तैयार है नाम
और आपके नेता मना कर रहे हैं, आप कह दीजिए कि दिग्विजय सिंह तैयार है अगर उन्हें पार्टी चुनाव लड़ाएगी। आप कहिए ना। अरे मैं आपसे पूछ रहा हूं, मैं तो नाम लेके
अरे
बताइए,
पूछ रहा हूँ, बिल्कुल
आप
ग्वालियर से कौन तैयार है नाम बताइए,
तैयार है, जिसको पार्टी
अजय जी
सागर से
बोलेगी
और मिथुन जी देखिए
कौन तैयार है नाम
वो लड़ेगा।
शांत हो जाइए,
बताइए,
आप तो
वरना मुझे
टीकमगढ़ से कौन तैयार है
बोलिए दिग्विजय सिंह लड़ेंगे,
आपका ऑडियो पहले डाउन करवाना पड़ेगा।
नाम बताइए, भिंड से कौन
शांत हो जाइए।
कहिए लड़ेंगे, मुझे
तैयार है नाम बताइए।
सवाल है मेरे पास सरमन जी के लिए।
बताइए अजय सिंह लड़ेंगे?
सरमन जी, जब राज्यों के चुनाव होते हैं तब भी जो स्टेट bjp होती है वो हमेशा आगे करती है नरेंद्र मोदी के चेहरे को, और अब तो बात लोकसभा चुनाव की ही है।
उज्जैन से कौन तैयार है, नाम बताइए।
ऐसे में ये जो फॉर्मूला bjp की ओर से अपनाने की बात कही जा रही है कि पुराने चेहरों को रिप्लेस किया जाएगा, नए चेहरों को आगे किया जाएगा, और खासकर सेवेंटी प्लस जो है तो वहां तो एज बैरियर है ही, तो क्या यहाँ भी bjp के पास वही एक पत्ता है, मोदी का चेहरा ही गारंटी रहेगा bjp के लिए?
देखिए अपर्णा जी, जहाँ तक मेरी जो समझ कहती है कि 2019 में, 2014 में और 2024 में और 23 के विधानसभा चुनाव में ब्रांड मोदी चल रहा है पूरे देश में और ब्रांड मोदी को सफलता भी मिल रही है। अभी तीन राज्यों में Madhya Pradesh, Chhattisgarh और राजस्थान में सरकार भी बनी है और वो उनकी क्रेडिबिलिटी है। देखिए क्रेडिबिलिटी का मैं एक संदर्भ दे रहा हूँ। जब उत्तर प्रदेश के चुनाव हुए उसके पहले नोटबंदी हुई थी, उत्तर प्रदेश के मतदाताओं ने नोटबंदी को अच्छा माना और नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सरकार बनवाने का काम किया। तो माननीय नरेंद्र मोदी जी का अभी जो ब्रांड है वो चल रहा है, लेकिन इस चुनाव में, लोकसभा चुनाव 2024 में Madhya Pradesh में और पूरे देश में वो ब्रांड कितना चल पाएगा, मतदाता उनके पक्ष में मतदान करेगा कि नहीं करेगा, लेकिन ऐसा वो मान के चल रहे कि ब्रांड मोदी को हम बेचेंगे और ब्रांड मोदी कितना सेल हो पाएगा नहीं हो पाएगा, ये मतदाता और देश का एक जो जनादेश है उससे तय होगा, क्योंकि माननीय मोदी।
बिल्कुल, जनता ही तय करेगी, जनता ही जनार्दन है। बहुत धन्यवाद आप सभी का Madhya Pradesh की महा डिबेट में शामिल होने के लिए। इतना समय था।